आप लोगों का फिस्टर स्वागत है अपने चैनल ओगीपूर क्लासेस में आज के इस वीडियो में आपको वताने जारों क्लास नायंत का समाजी विग्यान का और दोवार्शिक परिच्छा जो कि आपके फेपर लिए बहुत इंपॉर्टन सावी तेगा यह पेपर यह पेप को अच्छी तरह से सौल करके अपना पेपर देने जाते हैं सच में बताओं आपका फिपर हंडेट परसेंट बहुत अच्छा जाएगा क्योंकि मैंने बहुत कोट से इस पेपर को मैच किया है तो चले यहां पर चलते हैं स्टार्ट करते हैं आप देख सकते हो यहां पर समय आपको तीन घंटे का समय दिया गया जो कि आप देख सकते हो और निर्देश पाण क्या दिया है नोट प्रारम के पंदर प्रचातियों को प्रसंट पत्र पढ़ने के लिए निर्दारे थे हैं और उनके लिए सभी प्रसंट करना अनिवार है तो चलिए मैं आपको यहां प होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला आपके सामने दिया जो कि आप देख सेकते हैं दा क्या दिया दिप और लाज नामक पुष्टक के लेखक कौन है तो फ्रेंड्स इसका मैं आपको बता दूँ और सने यह रूसो लॉक मैंटेक्ट्यू और मैक मैका वली तो इसका यहां के करेक्ट्यूसर में आपको बता दूँ इसका करेक्ट्यूसर ौफड़ेंज प्रेंज हो जाएका अगरा किसन आपके सामने दिया जो कि आप देख सेकते हैं क्या दिया है नेपॉलियन की वाटरलू में पराजे होई थी ऑप्सणे दिया है वाठर सॉ पंदरहस्व तो friends अगर देखा जाए इसका character क्या हजाएगा तो जो मान टेक्टू का जो वाटर लू में प्राजे कब हुई थी friends वाटर रूलू की लड़ाई 18 जून 18 जून कितना जून फ्रेंड्स 18 जून 1815 स्वी को कब हुई थी 1815 स्वी को स्टार्ट हुई थी जो की फ्रेंड्स कहां हुई थी बेल्जिया में हुई थी अगर इस्थान पूछे तो कहां हुई थी बेल्जिया में हुई थी कहां हुई थ रूस की क्रांती किस वर्स हुई थी ओस्वा ने दिया 1905-1912-1915-1917 तो भाई मैं बता दू रूस की क्रांती कब हुई थी रूस की क्रांती 1917-1917 में हुई थी और कब शुरू हुई थी अगर यह पूछे तो आठ मार्च आठ मार्च कब हुई थी शुरू 1917-1917 और कब तो चली थी 16 जून 1923 तक यह फ्रेंट्स लड़ाई चली थी इसका करेक्ट्रेंशर क्या जागा फ्रेंशर और संडी इसका करेक्ट्रेंशर जागा 1917-1917 अगला क्रिशन आपके सामने दिया जो कि आप देख सकते हैं समाजवाद का जनक कौन था और स्वा ने दिया रूसो फिंदिया मार्टिन लूथो मार्टिन लूथर फिंदिया इस्टेलिन और काल मार्क्स तो फ्रेंश मैं आपको बता दू समाजवाद के जनक कौन थे तो समाजबाद के यह कॉल मार्क्स यह जनक थें क्यों इनको बाना गया था क्योंकि यह वेग्यानिक जनक थें इसलिए इनको बाना गया था समाजबाद का जनक अगला खिशन आपके सामने दिया जो कि आप देख सकते हैं प्रेंट्स क्या दिया है पच्वा नाटसी यूथ लिग का गठन किस वर्स हुआ था ओप्सन ने दिया उननीस सो इननेस सो बाई सिस्वी उननीस सो पचीश सिस्वी उननीस सो तेश सिस्वी तो भाई मैं आपको बता दू कब हुई थी चौदर जुलाई 1926 पर लगा देना है तो चलिए फ्रेंट्स यहाप देखिए क्या दिया गया है भारत का छेटरपल विस्य की कुर भेज़वलिक छेटर का कितना है तो फ्रेंड में आपको बतादू भारत का करीब कितना है अगर में बतादू भाई करीब 2.4 प्रतिसाद भारत का छेटरपल है तो इसका correct answer हो जाएगा अगला किस्तन आपके सामने दिया जो कि आप देख सकते हैं क्या दिया है छेत्रफल की दिष्टी से सबसे बड़ा राज जी कौन है अप्तन एदिया उत्तर प्रदेश मद्र प्रदेश राजस्थान च्छतिस गर तो इसका करेक्ट टेंसर क्या जाएगा गोवा इसका करेक्ट टेंसर हो जाएगा जब छोटा पूछे तो यहां पर अगला किस्तन आपके सामने दिया जो कि आप देख सकते क्या दिया है छेत्रफल की दिष्टी से तो मैंने बता दिया भारत का स्वरच परवत सिखर कौन सा है अप्सवा ने दिया है माकूल कंचन जंगा मांटेन एवरेश नंगा परवत तो इसका करेक्ट टेंसर में आपको बता दो फ्रेंड से दुनिया का सबसे उची यहां दुनिया की सबसे उची में मानी जाती है कंचन जंगा option number two इसका correct answer हो जाएगा और इसकी उचाई देखा जाए तो फ्रेंड्स कितनी है इसकी उचाई आथ हजार 8586 मीटर है कितना है 8,586 मीटर इसकी फ्रेंड्स क्या है इतनी मीटर इसकी उचाई है अगर लगबग इसकी फूट में बात करें तो फ्रेंट्स यह कितनी है 28169 यानि की फ्रेंट 28181879 इसकी फूट है यह दुनिया की सबसे ऊची ऊची इमारतों में से तिसरी इमारत गीने जाती है अगला कुशन आपके सामने दिया है जो कि आप देख सकते है क्या दिया है कबरित की राजधानी है क्या दिया लच दीप अंडमान आयम मा है तो इसका करेंट टेंसर क्या जाएगा फ्रेंट्स कबरित किसकी राजधानी है अंडमान की करेंट टेंसर हो जाया किसका अंडमान क राजधानी है अगला किसन आपके सामने दिया जो कि आप देख सकते है फ्रेंड्स क्या दिया गया है अंडमान लक्षदीप कबरित किसकी राजधानी है स्वारियार कबरित लच्छदीप की राजधानी है किसकी है लच्छदीप की दच्छिट भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नरदी दच्छिर भारत के सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी अगला कुशन आपके सबने दिया गंगा कारी योजना कब आरम की गई थी और सब्सक्राइब यां 1905-1995 में दो हजार में तो भाई में आपको बता दू गंगा कारी योजना 14 जनवरी 29 2018 को शुरू हुई थी 14 जनवरी 14 जनवरी 29韭 tyre how to reass shoots भी को शुरू की गई थी यानि की इसका kudv contents में आपको बता दू गंगा कारी 14 जनवरी 58 हिस्षभी को शुरू की गई थी यहां पर फ्रेंट्स मुझे आस्न नहfindा आप लोगों किसको क्या कर लिजिएगा चेक आउट कर लिजिएगा तो अगला किसन आपके सामने था जो कि आप देख सकते हैं लोक तंत्र जनता का जनता द्वारा जनता के लिए कथन किसने कहा था फ्रेंट्स लाट बाइस डाइस सीले अब राहन लिंकॉन तो इसका जीवन पद्धत की रूप में लोकतंत्र क्या है धार्मिक लोकतंत्र आर्थिक लोकतंत्र राजनेतिक लोकतंत्र नैतिक लोकतंत्र तो इसका करेक्ट टंसर क्या जाएगा फ्रेंट्स ओस्वान ये इसका करेक्ट टंसर हो जाएगा धार्मिक लोकतंत्र अगला क्यूशन आ इसका करेक्टर क्रेंड़ित्र का जाएन वेकर इसका क्रेंग्या अगला किस्टिफाराइव हलोस में वायक में तो इसका correct answer option भी इसका correct answer हो जाएगा अगला question आपको सामने दिया जो कि आप देख सकते हैं पालमपूर की मुख क्रिया क्या थी? friends, क्रिसी थी, उद्योग थी, निर्मार थी, ये सभी थी तो friends, पालमपूर की अगर मैं बता दू, मुख उद्योग क्या थी? तो मैं आपको भाई बता दू, पालमपूर की, एक मिनट मैं आपकी बाग को बताता हूँ पालमपूर की मुख उद्योष क्या थी भाई? क्रिसी थी, option ये इसका correct answer हो जाएगा दूद, संग्रण, एवं सीतल, किंद्र कहां इस्ति थी थे? राय गंज, वारार सी, मिर्जा पूर्ज, ये भी question friends आपको देख लेना है क्योंकि भाई मैं इसमें confuse हूँ, कौन सा होगा? अगला question आपके सामने दिया, जो कि आप देख सकते हैं क्या दिया है? सिच्छित बेरोजिगारी पाई जाती है, कहां पाई जाती है? अगला question आपके सामने दिया, जो कि आप देख सकते हैं भारत में 211 की जनगर्ना के अनुसार साचर्टा दर कितनी थी? अगर भाई देखा जाए, 2001 की जनगर्ना के हिसाव, भारत की जो अवादी थी, फ्रेंट साचर्टा दर थी 68.4.3 प्रेंट थी, और इस समय अगर इस जनगर्ना के हिसाव से देखा जाए, 2011 की, तो यह कितनी हो गई है? इसका करेक्ट रंसर यहां पर आपका जो 73% दिया गया है, यहां पर आपका इसका करेक्ट रंसर हो जाएगा, अगला कृस्टन आपके सामने दिया, जो की आप देख सेक्विए क्या है? से बैसे यह लोप्र जाता है लोहिता साको भीभाग दिहंगा इस का यहां आपकटों हो जाएगा और प्रेंट्स यहां पर आपके दिये गहे हैं प्रांसिसी समाज को कितने स्टेट में वर्गी कृत किया गया है और यह दिया है फ्रेंट्स अथवा करके दिया है खूनी रवीवार क्या है इस घटना के उपरियुक्त कौन सी घटना है घटी और फिन दुचा कि प्रतम विश्युद में जर्मनी की प्रयाजे की कारण क्या थे फिर फ्रेंट्स अथवा करके दिया है आप यह दिसे नहीं कर पाते हैं उत्री मैदान में बहुत संगन प्राजय बहुत संगन जलसंक्या इसकी कोई तीन करार लिखिए लोक तांत्रिक सरकार की प्रमुक्ष लच्छडों का उल्लेक कीजिए तीन चत्रों में रोजगा फ्रेंट्स आपको इंडियक कितने लिकीन विसेस्ता और फ्रेंट्स यास से आपको इस्ठाठ होते हैं वर्नात्मक फ्रेंट्स नहीं अप एक बार इनका क्र झाल data ले सकते हो जो कि फ्रेंट्स आपके क्यूşन पेपर की बिहद इंपोर्टन सावित होने वाले हैं इन क्यूशन इन क्यूशनों को आप एक बार रिवीड करके जरू जाइए फ्राज की क्रांती पर किन किन दार्सिकों का परभाव परा रूस करांती से आप क्या समझती हो भारत की तट रेखा कितने लंबी इसके पांच लागों का वरनन कीजिए हिमाले परवत माला का वीरवड या कितनों भागम विभारी तुछ लिकना है भारती सविधान में दिये गे मौलिक अधिकारों की मुख विसेश्था बताईए अत्वा करके दिया है भारत में सोतंत और निर्पच चुनाव कराने वाले के लिए क्या कदम उठाए गए और फ्रेंड्स यहां पर देखिए लास्ट में आपको दिया गया है बेरोजघारी की प्रमु खान्यों को संचिप में वरन कीजिए अथवा कर कि दिया है और फ्रेंड्स यहां पर आपको मानचित्र दिया है जो कि आप देख सकते हैं एक क्यूसнее झचैН दो अंका है पहला कुछन आपके सामने दिया है वह इस्थान जहां पर लाल किला इस्थी थे तो लाल किला कहां पिश्थी थे फ्रेंट्स नई दिल्ली इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा वह इस्थान जहाँ पर नवाबों का सहर कहा जाता है फ्रेंट्स वह इस्थान कौन सा है लखनव इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा नवाबों का सहर कौन से कहा जाता है लखनव वह इस्थान जहाँ भारत का संसद भवन इस्थी थे वह फ्रेंट्स कौन से दस्थाने नई दिल्ली इसका correct answer हो जाएगा वह इस्थान जहां gateway of India इस्थी थे तो फ्रेंट्स मैं आपको बता दू gateway of India आपके बांबे में इस्थी थे यानि कि मुंबई इसका correct answer हो जाएगा बांबे इसका correct answer हो जाएगा अगला question आपके साने दिया है वह इस्थान जहां इंद्रा गांधी हवाई अड़ा इस्थी थे तो friends हवाई अड़ा कहां इस्थी थे नई दिल्ली में इस्थी थे हवाई अड़ा तो friends I hope कि आज को question आप लोगों को समझ में आया होगा यहाँ पर friends जो question दिये गए हैं आप इनका screenshot लेकर अपना solve कर सकते हो I hope कि friends आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया होगा तब प्लीज जाए वीडियो के एक like कर दिजिएगा और चैनल पर पहली वार विजिट करें तो प्लीज जाए चैनल को subscribe को लिजेगा यदि आपका अभी paper हो रहा थे friends आप अपने paper का नाम बता सकते हो और आप comment कर सकते हो कि sir मेरा paper चल रहा है मुझे paper की और सकता है आपको paper provide होते रहेंगी इसी channel पर बस आपको simple सा छोटा सा काम करना है आप इस पर क्या कर दिजेगा एक like कर दिजेगा और सुन्दर सा comment कर दिजेगा friends हम आगे आने वाले दिनों में एक ऐसा आप लोगों को एलान करेंगे जिसमें आप लोगों को परड़े लगभग आपको discussion कराये जाएगा live जिसमें से अगले साथ दिनों तक जो सहीं आगर सहीं विज़ेशता आपको first आते हों तो friends अगले साथ दिनों के अंदर आपको 100 रुपे का पुरुस्कार दिया जाएगा जो कि आपको या आपको paper के अगले साथ दिन तक आपको live में यानि कि first और second, third, third, तीनों को आपको क्या दिया जाएगा result आपको दिया जाएगा तो friends यह एलान बहुत ही जल्द होने वाला है आपको provide कर दिया जाएगा आपके comment box में तो I hope कि friends आप लोगों समझ गये होंगे मैं क्या कहने वाला हूँ तो friends आप यह एलान कच्छा 10, 12 वालों के लिए आवश्यक है friends और कच्छा 9 वालों के लिए भी बहुत ही जरूरत है क्योंकि हमारा target है friends कच्छा 10 वाले भाईयों के साथ वो अपने paper में अच्छा करें और कच्छा 10 में वही question साल होगा previous year के बहुकल्पी question उठाये जाएंगे और वहें से question दिये जाएंगे friends और पर डे लाइब चलाये जाएगा friends उस लाइब में जो भी भाई अगले साथ दिनों तक लगातार आकर लाइब में जुड़ता है और अपने answer को पहले दूसरे तिसरे नंबर पर आने की कोसिस करता है उसे last दिन याने की Sunday को 100 रुपे से भी ज़्यादा उसको क्या मिलेगा गिप्ट दिया जाएगा I hope की friends आप लोग समझ गए हैं जैसे आप लोगों की संक्या बढ़ती जाएगी और आप लोगों का price बढ़ता जाएगा friends तो I hope की friends आप लोग समझ गए होंगे थैंक्स फार वाचिंग दिस वीडियो जैहिंद वन्दे मातर